Welcome crypto users, एक नए शानदार वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। मॉर्निंग में जैसे ही सिस्टम खोला होगा, देखा होगा तो shiba inu यहाँ पर चार जीरो के साथ थर्टी फाइव पर पहुँच गया है, जहाँ पर ऑल टाइम हाई इसने लगाया था 45 का। उसके बाद से मार्केट रेगुलर बेस पर डाउन हो रहा था। एक टाइम तो यार चार जीरो के साथ 27 तक प्राइस पहुंच गई थी। इतना मार्केट पैनिक हुआ कि मार्केट धड़ाधड़ नीचे की तरफ गया है। यार ऑब्वियसली जब मार्केट तेज़ी से पंप होता है ना तो उसी तेज़ी से डंप भी होता है। हालांकि ये जो डंपिंग है यहाँ पर त्वरित है, थोड़े से शॉर्ट टर्म की यहाँ पर गिरावट है, उसके बाद मार्केट वापस संभला, बायर वापस एक्टिव हुए, प्राइस को यहाँ तक लेकर आए हैं 35 तक। फिर भी यार अभी अपने हाई से लगभग 45 से 35 यानी कि 10 पॉइंट का अभी भी यहाँ पर जो है चेंजेस चल रहा है। इसके बाद आगे की क्या स्थिति निर्मित हो रही है, क्या चल रहा है shiba inu में, आगे कहाँ तक जाएगा, क्या यार यहाँ पर shiba inu अपना ऑल टाइम हाई लगाने वाला है, एक बड़ी रैली यहाँ पर देखने को मिलने वाली है, क्योंकि जिस टाइप से खबरें आ रही है लग तो यही रहा है कि एक बड़ी हाई यहाँ से मिलने वाला है shiba inu को। और यहाँ पर वो संकेत यहाँ से आपको देखने को मिले होंगे कि किस टाइप से मार्केट तेज़ी से नीचे गिरा, लेकिन फिर से बायर इन्होंने बायर ने संभला, मार्केट को संभाला और मार्केट को फिर से यहाँ पर लेकर आए। तो मार्केट को कई बार गिरने का प्रयास करा है मार्केट ने, लेकिन मार्केट को गिरने नहीं दिया है, मार्केट हर बार ऊपर की तरफ गया है। इन सबके बीच यार कॉइन बेस ने एक बड़ा यहाँ पर गेम खेला है, जिस कारण से shiba inu इस तेज़ी से नीचे गिरा है। shiba inu के साथ एक बड़ा खेला यहाँ पर हुआ है, जिसमें 50% तक प्राइस यहाँ पर डंप हुआ है, 55% तक इस कॉइन बेस के चक्कर में। बेसिकली ये बड़ी न्यूज़ है जिसको कोई समझना मतलब का नहीं है, लेकिन हाँ वो जो थी वो निकल चुकी है बात, अब जाके मार्केट वापस संभला है, तो इसको हम ज़्यादा डिटेल में नहीं समझे, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको समझना ज़रूरी है। तो कंप्लीट वीडियो वॉच करना हो, चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना ऐसे ही वीडियो अपडेट पाने के लिए, क्योंकि shiba inu एक ऐसा टोकन है जो मार्केट की न्यूज़ के हिसाब से पंप एंड डंप होता है। आपकी एक छोटी सी न्यूज़ मिस होना बड़ी गलती, बड़ा पंप या बड़ा डंप आपको करवा सकती है, ठीक है। तो एंड तक वॉच करना और अपना ओपिनियन ज़रूर कमेंट्स करना। यहाँ पर अगर सबसे पहले देखें तो मार्केट की स्थिति क्या है। मार्केट की स्थिति यहाँ पर यह है कि मार्केट अभी भी बुल रन की तैयारी में है। shiba inu में अभी एक न्यूज निकल कर आई है जिसमें ऑल टाइम हाई की तैयारी यहाँ पर चल रही है, जो बड़ा यहाँ पर पंप दिखा सकती है, और मार्केट ऐसा ही यहाँ पर संकेत दे रहा है। इस बीच देखिए यहाँ पर मार्केट में हो क्या रहा है, एक न्यूज मार्केट में काफ़ी वायरल चल रही है जिसमें बताया गया है कि जस्टिस सन के द्वारा 20 बिलियन शिबा टोकन को ट्रांसफ़र किया गया है। अब ये जस्टिस सन वही है जो पिछले लास्ट टाइम जब 88 पर प्राइस थी, 90 पर प्राइस थी, इन्होंने सबसे ज़्यादा ट्रांजेक्शन किए थे, वही वापस यहाँ पर आए हैं 20 बिलियन शिबा टोकन के साथ। अब ये ट्रांजेक्शन क्या हम माने कि आ, सेलिंग के लिए लाए हैं या फिर बाइंग के लिए करा है, लेकिन ट्रांजेक्शन किया है और एक बड़ी यहाँ पर इन्होंने फिर से उठा पचल हम कहे उठा पटक की है और एक हलचल मचाई है। कम्युनिटी इससे काफ़ी उत्साहित है क्योंकि जस्टिस सन ने ही यहाँ पर स्टार्टिंग में शुरुआत करी थी व्हील्स की तरफ से, जब बड़ी मात्रा में इन्होंने ट्रांजेक्शन लिए थे। यहाँ से एक बड़ी रैली के संकेत क्यों मिल रहे हैं? एक दूसरी न्यूज़ अगर आप गौर करेंगे तो यहाँ पर मालूम पड़ता है कि ऐसे सतहत्तर परसेंट होल्डर है जो Shiba Inu को वन ईयर या उससे ज़्यादा को ज़्यादा तक अपने पास होल्ड करके रख रहे हैं। अब इससे आपको एक चीज़ अंदाज़ा होगा कि Shiba Inu में जिस तेज़ी से यहाँ पर बाइंग हो रही है, आपको मैं बार बार जिक्र कर रहा था कि कोई भी सेल यहाँ पर नहीं कर रहा है, हर कोई यहाँ पर होल्ड करके बैठा है, चाहे वो फिर बिटकॉइन हो, फिर चाहे शिबा हो या फिर कोई सी भी करेंसी, हर व्यक्ति बुल रन के एक्सपेक्टेशन से यहाँ पर होल्ड करके बैठा है। और ये जो न्यूज़ है ये उसी दिशा को आगे बढ़ाती है, जहाँ पर अगर सतहत्तर परसेंट यूज़र होल्ड करके बैठे हैं एक साल या उससे ज़्यादा शिबा को, तो ये बताता है कि शिबा में वो आगे की पोटेंशियल को देख रहे हैं और उसी की अंदाजे से उसी अंदाजे को यहाँ पर लगाया जा रहा है। लेकिन इन सबके बीच एक बड़ी वजह यह है कि अगर इस टाइप से जो मार्केट यहाँ से हो रहा है और यहाँ पर होल्डिंग लेके बैठे हैं तो एक बड़े रैली के आसार लग रहे हैं। कारण सिंपल है कि देखिए कोई भी यहाँ पर सेल करने की पोजीशन पर नहीं है, मार्केट अभी सब होल्ड कर रहे हैं। अब दो तीन टाइप के यहाँ पर अगर इन्वेस्टर देखें तो जो कैटेगरी निकलती है, एक कैटेगरी वो है जो अभी भी सोच रहे हैं कि यार होल्डिंग ले लें, क्योंकि Shiba Inu में अभी तक वो आए नहीं है एंट्री लेने, या तो पहले के थे पुराने हो या फिर न्यू यूज़र हो, लेकिन उन्होंने एंट्री नहीं ली है। वो लोग यहाँ पर एंट्री करने की तैयारी कर रहे हैं क्योंकि प्राइस उन उनके मुताबिक हो चुकी है। 45 से लेके प्राइस यहाँ पर 35 तक आ गई है। अब वो एंट्री ले सकते हैं, मार्केट पंप करवा सकते हैं। एक रैली की बड़ी वजह। सेकंड रैली की बड़ी वजह यहाँ पर यह है कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो यहाँ पर प्रॉफिट, जिन लोगों ने 45 तक प्राइस पहुँची थी, प्राइस एक बार यहाँ पहुँची, प्राइस गिर गई, फिर से प्राइस यहाँ पर पहुँची। अब यहाँ पर वो मौका गंवाना नहीं चाह रहे थे, वो मौका गंवाना नहीं चाह रहे थे, फटाफट प्रॉफिट बुक किया। मार्केट गिरते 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 लोगों ने प्रॉफिट बुक करते करते प्राइस यहाँ तक ले आए। ये वही लोग थे, इनको लग रहा था कि यार दो बार मार्केट यहाँ पर पहुँचा है, उसके बाद मार्केट गिरा है, तो जब मार्केट थोड़ा भी गिरा तो ये और पैनिक हो गए, बोले यार ये इसके लिए रेजिस्टेंस का काम कर रहा है, इससे प्राइस ऊपर नहीं जा रही है, चलो सेल कर देते हैं। देखिए Shiba Inu में अभी बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जो शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर है, वो यहाँ पर क्या कर रहे हैं, वो ये कर रहे हैं कि इस भरपूर रैली का फ़ायदा उठा रहे हैं, क्योंकि उन लोगों के लिए दोहरा लाभ है। प्राइस यहाँ तक गई, उन्होंने सेल कर दिया, प्राइस यहाँ ली, फिर उन्होंने बाय कर लिया, फिर प्राइस को यहाँ पर ले आए फिर से, तो ये शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर है। बहुत सारे ऐसे हैं जो लॉन्ग टर्म, जो 77% मैं बता रहा हूँ ना, ये वही है जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है। अब ये 35 इसी टाइप का गेम चलाएंगे, आपको पैनिक होने की आवश्यकता नहीं है। अगर आप शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर है तो इस इसी पैटर्न का फ़ायदा उठाओ, हाई पर सेल करो, लो पर बाय करो, हाई पर सेल करो, लो पर बाय करो। अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है तो फिर भूल जाइए, शिबा घटता है बढ़ता है, पैनिक होने की आवश्यकता नहीं है।
बस न्यूज़ से अवगत रहो क्या चल रहा है मार्केट में, ये देखो, ट्रेडिंग करने से परहेज करो, ट्रेडिंग मत करो, ठीक है, ये है। अब यहाँ पर देखिए ऑल टाइम हाई एक रैली क्यों बन रही है। Shiba Inu जल्दी ही अभी आप देखोगे अपना ऑल टाइम हाई को ब्रेक करने वाला है। ये जो 2021 का हाईएस्ट पॉइंट है ना, बहुत जल्दी ब्रेक होने वाला है, क्योंकि प्राइस मात्र सेवेंटी चार जीरो के बाद सेवेंटी के आसपास थी, <coughs> सॉरी फोर्टी फाइव तक तो आ गई है, मतलब 40 पॉइंट का यहाँ पर 40 अंक का अंतर आ रहा है, यहाँ तक पहुँच जाएगी। अब ये क्यों होगी, देखिए इसके पीछे रीज़न क्या है, हाल्विंग। जस्ट हाल्विंग आने वाली है। मार्च भी यार देखो तो अगर आप देखो 6-7 दिन निकल चुके हैं, ये महीना निकला कि हाल्विंग यहाँ से स्टार्ट हो जाएगी। हाल्विंग के बाद जिस टाइप से बुल रन के एक्सपेक्टेशन है ना, उसको देखते हुए यहाँ पर और तेज़ी से अभी बाइंग आना है। इधर देखो तो पेप कॉइन और डोज कॉइन वगैरह भी तेज़ी से पंप हो रहे हैं और बिटकॉइन भी यहाँ पर पैंसठ हज़ार पर रुका हुआ है। तो ये बड़ी वजह रहेगी कि यार यहाँ से मार्केट पंप करवा सकता है। इधर बिटकॉइन में और भी पैसा आने के चांसेस बन रहे हैं, क्योंकि जिस टाइप से न्यूज मार्केट में आ रही है, सत्तर हज़ार का जो एक इसके लिए पॉइंट है उसको ज़रूर ये बिटकॉइन जल्द ही टच करने वाला है। तो ये सब पॉजिटिव इम्पैक्ट रहेगा जो Shiba Inu को ऑल टाइम हाई की तरफ ले जाएगा, एक बड़ी रैली की तरफ यहाँ से दिखाएगा। इस बीच अगर आपको पता हो तो 2 मई के आसपास इथेरियम का स्पॉट ईटीएफ की जो अप्रूवल की जो तारीख है वो भी नज़दीक आ रही है, 2 मई के आसपास है। तो अगर अप्रूवल मिलता है, जो कि फाइनली 99% अप्रूवल मिल ही जाएगा, तो ये एक बड़ा बूस्ट रहेगा मार्केट को पंप करवाने के लिए, जिससे एक पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ेगा मार्केट में। क्योंकि इधर इथेरियम, इधर बिटकॉइन ईटीएफ की वजह से ही आप देखो तो बिटकॉइन बयालीस से तिरसठ पर पहुंचा है। अब आप सोचोगे इथेरियम के आने से स्पॉट ईटीएफ किस टाइप से पंप करेगा। एक सिग्नल में बता रहा हूँ कि इथेरियम का ईटीएफ आने से पहले इथेरियम बहुत तेज़ी से पंप करने वाला है। मई के आसपास देखोगे आप अप्रैल एंड में <clears throat> जैसे कि बिटकॉइन में हुआ था। उसके बाद एक दो महीने के बाद मार्केट गिरने के बाद इथेरियम का एक हाई ऑल टाइम हाई बनाएगा इथेरियम। ये बात ध्यान रख लेना आप, अगर उस टाइप से इन्वेस्टमेंट आप चाहते हैं तो उसमें करके रख सकते हैं। इस बीच अगर Shiba Inu को आप देखोगे पुराना अपना जो हाई है वो ब्रेक करते हुए, इसके बाद मार्केट एक जीरो यहाँ से किल करेगा और मार्केट एक पैसे के आसपास पहुँचने का प्रयास करेगा, क्योंकि हाल्विंग के बाद अगर बुल रन एक्सपेक्टेशन हम ले रहे हैं तो एक रुपया आसानी से Shiba Inu इस साल काट देगा चौबीस चौबीस में, अगर बुल रन चालू हो गया तो। आप ये लिख के रख लीजिए, एक रुपये तक Shiba Inu आसानी से पहुँच जाएगा ये सभी जीरो किल करते हुए। और इस दिशा में जाएगा तो हम जो एक डॉलर का टारगेट लेके चल रहे हैं ना, वो भी अचीव हो जाएगा। लेकिन इस बीच एक बर्निंग को लेकर बड़ी अब खबर आ जानी चाहिए कि शिबा ने बर्निंग कर दी, क्योंकि अभी के टाइम पे मीम टोकन की कैटेगरी में सबसे ज़्यादा शिबा में ही इन्वेस्टमेंट आ रहा है। डोज कॉइन को भी इसने पीछे छोड़ा है, तो ये एक बड़ी वजह रहेगी शिबा में सबसे ज़्यादा होल्डिंग आएगी। अभी बायर यहाँ पर थके नहीं हैं और होल्डिंग अपनी बढ़ाते जा रहे हैं, जो शिबा के लिए अच्छी खबर है।
तो ओवरऑल एक बड़ी रैली के लिए तैयार रही है। ऑल टाइम हाई शिबा जल्दी ही बनाने वाला है। पैनिक होने की आवश्यकता नहीं है। हर अपडेट से आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ऐसे ही अपडेट आपको रेगुलर बेस पर मिलती रहेगी। और आप अपना ओपिनियन जरूर कमेंट्स लिखिए, क्या सोचते हैं। मिलते हैं नई वीडियो में। नमस्कार।